Saktāḥ karmaṇyavidvānso यथा कुर्वन्ति भारत कुर्याद्विद्वांस्तथा सक्तः चिकीर्षुर्लोक संग्रहम। हे भारत, कर्म में आसक्त हुए अज्ञानी जन जैसे कर्म करते हैं, वैसे ही विद्वान पुरुष अनासक्त होकर लोक संग्रह की इच्छा से कर्म करे। मनुष्य अपनी रुचि और अपने लक्ष्य के अकॉर्डिंग कर्म करता है। जो वो चाहता है, जैसा इंटरेस्ट होता है, वैसे ही कर्म होते हैं। कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई कुछ बनना चाहता है ज़िंदगी में, और उसके लिए पूरी ज़िंदगी मनुष्य लगाता है। धन प्राप्ति चाहता है तो धन के लिए जीवन लगा देता है, बहुत मेहनत करता है, सुख दुख भी नहीं देखता, परिश्रम करता है, कई बार तो पशु की भांति भी जीता है। अथक परिश्रम करेगा और साथ ही साथ डर बना रहता है कि चीज़ मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, इतनी मेहनत के बाद सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी। जब हम चिंता करने लगते हैं तब हम अपनी ऊर्जा को वेस्ट करते हैं, और जब हम भगवान पर छोड़ते हैं, कर्म तो पूरा करते हैं परंतु समर्पण करते हैं कि जो देगा वो तेरी इच्छा, तो उस समय जो मन की शक्ति चिंता और डर में निकलती है, वो शक्ति आपकी कंजर्व होगी। लोगों का डर, चिंता उनके लक्ष्य तक उन्हें पहुंचने नहीं देता। कई बार तो यह होता है कि डर के मारे आधा काम मनुष्य करता है और बाकी कर ही नहीं पाता। आगे फिर चिंता डर पकड़ लेते हैं। शुरुआत अच्छी होगी परंतु अंत तक नहीं जा पाता। तो ये चिंता डर, इन सबसे मुक्त होना है। आप फल से अटैच हैं, आसक्त हैं, इसी के कारण चिंता है, इसी के कारण डर बैठा हुआ है मन में। और अटैचमेंट जैसे ही टूटी तो डर आपका दूर हो जाता है। तो ज्ञानी और अज्ञानी दोनों के कर्म में क्या भेद है? बाहर से तो एक ही लगते हैं परंतु सूक्ष्म भेद होता है। लक्ष्य दोनों ने पकड़ा है, परंतु जो अज्ञानी है वो टेंशन में भी है कि चीज़ होगी कि नहीं होगी, वो चिंता, वो डर, वो ऊर्जा को नष्ट कर देगा। परंतु जो ज्ञानी होगा वो अपनी शरीर, मन और बुद्धि को एक करके कर्म करता है।
डरता नहीं, चिंता नहीं करता, भय नहीं करता, कोई चीज़ छूटने का भय नहीं, कोई आसक्ति नहीं। इसके कारण उसकी ऊर्जा कंजर्व होती है, उसकी ऊर्जा उसके अंदर आती है। वो खुश होकर, प्रसन्न होकर कर्म करता है, क्योंकि कर्म करना आनंद है, उत्साह है। यदि कोई चीज़ नहीं भी मिली तो आपने एक्सपीरियंस तो लिया, फिर आप कीजिए मेहनत, फिर आगे बढ़िए। वो प्रभु सब देखता है। जब श्रद्धा से, अनंत श्रद्धा से आप कर्म करते हैं अनन्य भाव के साथ, तो वो ईश्वर चिंता करता है। हम जब चिंता करने लगते हैं तो परमात्मा नहीं करता, परंतु जब समर्पण हो जाता है, त्याग नहीं समर्पण, जब समर्पण हो जाता है प्रभु के चरणों में, तो वो प्रभु चिंता करता है हमारे लिए। वह फिर फल देता है, वही फिर आगे मुक्ति देता है। तो आसक्त व्यक्ति जो है, जो अटैच्ड है, वह कर्म करता है, परंतु चिंता, भय, फल का लालच, ये सब छिद्र हैं जहाँ से ऊर्जाएं निकल जाती हैं। परंतु अनासक्त लालच से कर्म नहीं करता। वो कर्म करता है क्योंकि कर्म उसे करना है, वो आनंद है और लोक कल्याण के लिए वह कर्म कर रहा है। तो कर्म फिर खेल हो जाएगा, कर्म सज़ा नहीं, एक मज़ा हो जाएगा। लोग सज़ा समझते हैं कि एक मजबूरी है, करना पड़ रहा है, रोजी रोटी कमानी है, जाना पड़ता है ऑफिस, काम करना पड़ता है। परंतु जो अनासक्त है वो हर चीज़ में आनंद ढूंढता है, मज़ा ढूंढता है। वो अपने कर्मों को अच्छे से करता है, उसके लिए सज़ा नहीं, उसके लिए वह दैविक आनंद है, उस आनंद की प्राप्ति करता है जो आनंद हमारा अधिकार है। वो चारों दिशाओं में फैला हुआ, ब्रह्मांड में फैला आनंद, वो प्रभु का आनंद हमारे लिए ही है, परंतु उस आनंद को हम भोगते नहीं, छोटी-छोटी चीज़ों में उलझकर अपनी ज़िंदगी वेस्ट करते हैं। तो भगवान कर्म करते हैं क्योंकि कर्म करना ही आनंद है और लोक कल्याण के लिए करते हैं जिससे संसार का भला हो।